हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आप सभी का आपके अपने YouTube channel sociology with Sangeeta में मैं SANGEETA स्वागत करती हूं। और इस चैनल के माध्यम से हम लोग SOCIOLOGY के कॉम्पिटिटिव एग्जाम के प्रिपरेशन करते हैं। अभी जो हमारे SOCIOLOGY के क्लासेस चल रहे हैं वो है jharkhand_lady_supervisor का SOCIOLOGY का सिलेबस हम लोग unit wise topic wise cover कर रहे हैं। और उसके अंतर्गत आज का जो हमारा टॉपिक है वो है समाजिकरण यानी socialization. तो इससे रिलेटेड एमसीक्यू को देखने से पहले हम लोग सरल शब्दों में समझ लेते हैं कि आखिर समाजिकरण किस प्रक्रिया को बोला जा रहा है। तो समाजिकरण वैसी प्रक्रिया है या वैसे सीखने की प्रक्रिया है जिसके अंतर्गत हम समाज के मूल्यों को सीखते हैं और उसको सीखने के बाद अपने व्यवहारों में उसको अपनाते हैं, अपनी भूमिकाओं में उसको अपनाते हैं। तो ऐसे तो ये सरल शब्दों में आप लोग इसको समझ गए, लेकिन इससे रिलेटेड क्वेश्चन किस प्रकार के आते हैं वो हम लोग आज के वीडियो में देखेंगे। तो इसलिए चैनल के साथ बने रहिए, लास्ट तक वीडियो को देखिए। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगे तो ज़रूर इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के भी शेयर कीजिए और मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलिए। और साथ ही साथ आपके प्यारे प्यारे कमेंट भी करते रहिए, क्योंकि आपके लाइक और आपके कमेंट ही मुझे मोटिवेट करते हैं ताकि मैं आप तक और बेहतर क्लास को लेकर आ सकूँ। तो ज़्यादा बातें ना करते हुए हम लोग अपने टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। तो आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन है वो है समाजिकरण का तात्पर्य क्या है। सबसे पहले ही आपसे इसके बारे में अर्थ को पूछा जा रहा है कि आखिर socialization होती क्या है। तो यहाँ पे चार ऑप्शन है कि शैशव अवस्था से युवा अवस्था तक वृद्धि की प्रक्रिया है, परिवार में व्यक्तित्व के विकास की प्रक्रिया, सामाजिक मूल्यों तथा भूमिकाओं को सीखने की प्रक्रिया या अपने अधिकारों को प्राप्त करने की प्रक्रिया। तो जैसा कि मैंने बताया कि सामाजिक मूल्य क्या होता है, हमारे व्यवहारों को सीखते हैं और वे साधारणतः कैसे होते हैं, अच्छे होते हैं, क्योंकि वे सामाजिक मूल्य के अनुरूप होते हैं और उन्हीं मूल्यों के द्वारा व्यक्ति भूमिकाओं को सीखता है। चूँकि भिन्न भिन्न समाजों में सामाजिक मूल्य भी हमें अलग अलग हुआ करते हैं, यही कारण है कि विभिन्न समाजों में समाजिकरण की जो प्रक्रिया है वो किन किन चीज़ों से सीखा जाए यह भी भिन्न भिन्न हुआ करता है। जॉनसन महोदय लिखते हैं कि समाजिकरण वो सीखना है जो सामाजिक भूमिका अदा करने में किसी भी योग्यता में योग देता है तथा यह सीखना किसी विशेष दिशा तथा गुण में होता है, किसी विशेष सामाजिक व्यवस्था के संदर्भ में होता है और ये इच्छित तथा उचित होता है। क्योंकि देखिए भारत की अगर हम उदाहरण ले लें तो भारत में बहुत सारे आपको समाज देखने को मिलेंगे, बहुत सारे जाति धर्म के लोग मिलेंगे, तो सबकी जो समाजिकरण की प्रक्रिया है वो अलग-अलग है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि समाजिकरण एक प्रक्रिया है किस प्रकार की, सीखने की, लिखने की, पढ़ने की या अवलोकन की। तो समाजिकरण कैसी प्रक्रिया है, सीखने की प्रक्रिया है। थर्ड क्वेश्चन है कि समाजिकरण का अभिकरण नहीं है, मतलब कौन सा इसका कारण नहीं है। तो हम लोग परिवार में सीखते हैं, पड़ोस में सीखते हैं, राजनीतिक संस्थाएं भी सिखाती हैं, लेकिन जो अनुवांशिकता है इससे इसका कोई लेना देना नहीं है, तो ये इसका अभिकरण नहीं है। ठीक है, ये समाजिकरण का अभिकरण अनुवांशिकता यानी हेरिडिटी नहीं होगा, इसको आप लोग को ध्यान में रखना होगा। फोर्थ क्वेश्चन है कि समाजिकरण के संदर्भ में लुकिंग का ग्लास सेल्फ की जो अवधारणा है ये किनके द्वारा दी गई है? यानी कि हम समाज को एक मिरर के जैसा देखते हैं और ये सोचते हैं कि समाज हमारे बारे में क्या सोचता है। मिरर में क्या होता है, आपकी परछाई दिखती है, आप जैसे हैं वैसे दिखते हैं, तो उसी तरह से ये सोसाइटी को मिरर मानते हैं। ये किनके द्वारा बोला गया है? तो चार्ल्स हटन कूले जी के द्वारा बोला गया है। ये उन्होंने अपनी पुस्तक social organisation and human nature and the social order, ये दो पुस्तकों में इसके बारे में स्पष्ट बात की है। इसमें वे बताते हैं कि जैविक प्राणी सामाजिक प्राणी बनता है। जैविक प्राणी के सामाजिक प्राणी बनने की जो प्रक्रिया है उसका मुख्य बिंदु क्या है, ये क्या है, आत्मन यानी सेल्फ को वो विकास में समाज के बारे के संदर्भ में बताते हैं। उन्हीं के शब्दों में self and society are twin bond. आत्मन का विकास कोई जैविक प्रक्रिया नहीं है, ये एक सामाजिक तथ्य है। इसका विकास समाज के संसर्ग में ही संभव है। उन्होंने बताया है कि बच्चों में लगभग दो साल की उम्र में आत्मचेतना यानी सेल्फ कॉन्शियस का विकास हो जाता है। बच्चे समाज में कैसे सीखते हैं इसे स्पष्ट करने के लिए उन्होंने सामाजिक आत्मदर्शन का दर्पण यानी सोशल लुकिंग ग्लास सेल्फ का सिद्धांत दिया है। इस अवधारणा को स्पष्ट करते हुए लेस्ली एवं उनके सहयोगियों ने कहा है कि the social looking glass self is the group of society in which persons imagine how others see them. मतलब वो देखते हैं कि दूसरे उसके बारे में क्या सोचते हैं, ठीक है, वो किस हिसाब से, तो समाज के संदर्भ में ये देखते हैं कि दूसरे उसके बारे में क्या सोचते हैं। और फिफ्थ क्वेश्चन हम लोग देखते हैं कि लुकिंग ग्लास सेल्फ का जो सिद्धांत है यानी आत्मदर्पण दर्शन का जो सिद्धांत है किनके द्वारा दिया गया है, तो चार्ल्स हटन कूले जी के द्वारा दिया गया है। यही क्वेश्चन आपको बहुत बार रिपीटेड मिलेंगे, बहुत, क्योंकि एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा ही जाता है। हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स पूछा जा रहा है कि समाजिकरण का आत्मदर्पण दर्शन सिद्धांत किसने दिया है, तो चार्ल्स हटन कूले जी के द्वारा ये दिया गया है आत्मदर्पण दर्शन का सिद्धांत। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आत्मदर्पण दर्शन का सिद्धांत किसने प्रस्तुत किया है, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा चार्ल्स हटन कूले जी के द्वारा आत्मदर्पण दर्शन का सिद्धांत प्रस्तुत किया गया है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर एट पूछा जा रहा है, वही रिपीटेड क्वेश्चन है कि आत्मदर्पण दर्शन का सिद्धांत किसने दिया है, तो अब, अब तक आपको याद हो ही गया होगा कि इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, चार्ल्स हटन कूले जी। ठीक है, कूले में दर्पण, कूले में दर्पण, कूले में दर्पण, ऐसा करके याद कीजिएगा तो याद हो जाएगा। हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन पूछा जा रहा है कि आत्म का प्रस्तुतिकरण लिखा है तथा भूमिकाओं के अधिनियम की अवधारणा किनके द्वारा दी गई है? तो इरविंग गॉफमैन जी ने अपनी पुस्तक presentation of self in everyday life 1959 में आत्मा का प्रस्तुतिकरण यानी प्रेजेंटेशन ऑफ सेल्फ पर विस्तार पूर्वक उन्होंने चर्चा की है और इसी के अंतर्गत उन्होंने भूमिकाओं के अधिनियम की भी बात की है। किनके द्वारा? तो इरविंग गॉफमैन जी के द्वारा बात की गई है। इरविंग गॉफमैन ने एक और सिद्धांत दिया है, कौन सा सिद्धांत दिया है आप लोग कमेंट करके बताइए। तो इसमें वे बताते हैं कि आप कौन हैं, presentation of self in everyday life में वो जो आत्मा का प्रस्तुतिकरण दिए हैं, इसमें बात करते हैं कि आखिर क्या पूछा जा रहा है कि व्यक्ति निसंदेह और स्पष्ट रूप से पूछता है कि आप कौन हैं। वे स्वयं से पूछते हैं कि मैं कौन हूँ। दोनों प्रश्नों का उत्तर देते हुए मान्य विचार स्पष्ट करते हुए लिंग, आयु, व्यवसाय, वैवाहिक स्थिति इत्यादि सामाजिक भूमिकाओं से संबंधित है। भूमिकाओं के अधिनियम की अवधारणा प्रस्तुत करते हैं। उन्होंने बताया कि बच्चे तरह तरह की भूमिकाएं प्रस्तुत करते हैं, जैसे देखिए डॉक्टर, वकील, सिपाही। आप बच्चे को देखे होंगे कि जब वो खेलते हैं तो टीचर टीचर खेलते हैं, तो इसका मतलब क्या, वो उस भूमिका को निर्वाह कर रहे हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि समाजिकरण वो सीखना है जो सीखने वाले के सामाजिक भूमिकाओं का निर्वाह के योग्य बनाता है। तो समाजिकरण की वह व्याख्या किसके द्वारा की गई है? तो ये जॉनसन महोदय जी के द्वारा की गई है। समाजिकरण की यह प्रक्रिया किनके द्वारा की गई है? जॉनसन महोदय जी के द्वारा। जॉनसन महोदय बताते हैं कि जो समाजिकरण है वो क्या एक सीखने की प्रक्रिया है। ये सरल शब्दों में इसमें बात करते हुए लिखते हैं कि समाजिकरण वो सीखना है जो सीखने वाले की सामाजिक भूमिकाओं को निर्वाह के योग्य बनाता है। जहां जॉनसन महोदय ने यह भी कहा है कि प्रत्येक चीज़ सीखना समाजिकरण नहीं है। समाजिकरण की उसी प्रक्रिया को हम समाजिकरण कह सकते हैं जिसका उद्देश्य सामाजिक प्रक्रियाओं में भाग लेना एवं सामाजिक नियमों तथा मूल्यों के अनुसार अनुसरण करना होता है। ठीक है, तो समाज को विध्वंस करने के बारे में यह सीखना सामाजिक करण नहीं है कि हम अगर सोचे कि हम समाज को नष्ट कर देंगे तो वो भी समाजीकरण है, वो नहीं है। ठीक है, इलेवन नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि किसने समाजीकरण सीखना है जो सीखने वाले को सामाजिक भूमिका निर्वाह करना सिखाता है? तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा एच एम जॉनसन ने। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि समाजीकरण का तात्पर्य सीखने से है ताकि व्यक्ति सामाजिक कार्यों को कर सके, ये किसकी परिभाषा है? तो ये जॉनसन महोदय की परिभाषा है। ये परिभाषा उन्होंने अपने पुस्तक sociology में लिखा है कि समाजीकरण का तात्पर्य सीखने से है ताकि व्यक्ति सामाजिक कार्यों को कर सके, यानी socialization is learning that enables the learner to perform social roles.
ठीक है, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसने समाजीकरण की विवेचना जेनेसिस यानी वंशानुगत तथा टेलिसिस यानी पर्यावरण के आधार पर की है। देखिए नया क्वेश्चन निकल गया ना कि समाजीकरण की प्रक्रिया जो है वो वंशानुगत और पर्यावरण के आधार पर किसने बात की है, तो एल एफ वार्ड ने। किसने की है? वार्ड ने। वार्ड ने वंशानुगत और पर्यावरण के आधार पर की है। ठीक है, इसको इन्होंने इसकी बात की। आप ऐसे भी याद रख सकते हैं कि जैसे जो हाँ, हॉस्पिटल में जो वार्ड रहता है, जनरल वार्ड, स्पेशल वार्ड, तो उस तरह से वंशानुगत ऐसे करके याद कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पूछा जा रहा है कि समाजीकरण की चर्चा में स्थिति की परिभाषा का सिद्धांत किसने दिया है? समाजीकरण की चर्चा में किसका बात कर रहा है? स्थिति की परिभाषा का सिद्धांत डब्ल्यू आई थॉमस ने अपनी पुस्तक, देखिए कितने सारे पुस्तक के नेम निकल के आ रहे हैं, आप लिखते मतलब उसको एक बार में याद भी नहीं होगा, आपको बार बार इसको रिवीजन करना होगा। तो ये पुस्तक थी इनकी द चाइल्ड इन अमेरिका में, इसमें उन्होंने प्रस्तुत किया है। और स्थिति के परिभाषा के अनुसार वे बताते हैं कि निर्णय लेने के पहले लोग आत्म तौर पर कार्रवाई करने से पहले घटनाओं की जांच और विचार विमर्श करते हैं। ठीक है, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि समाजीकरण की प्रक्रिया किस समय अधिक प्रभावी होती है, मतलब किस समय समाजीकरण जो है वो ज़्यादा होता है, क्योंकि समाजीकरण जो वो छोटे बच्चों को ही सिखाया जाता है, छोटे बड़े को तो आप तब तक सीख चुके हैं। तो ये कब होती है, सबसे ज़्यादा प्रभावी कब होती है? तो बच्चे के जीवन के बीच के वर्षों में। ठीक है, जब बच्चा जन्म लेता है तो गिडिंग्स महोदय बताते हैं कि समाजीकरण जो है यह दो स्तरों पर निर्धारित की जाती है, प्राथमिक समाजीकरण तथा द्वितीयक समाजीकरण। प्राथमिक समाजीकरण किसको कहा जाता है? शैशवावस्था एवं बाल्यावस्था से संपन्न। यह समाजीकरण का सबसे निर्णायक स्तर होता है, क्योंकि बच्चा जो होता है वो इसी स्तर में अपने मूलभूत व्यवहारों को और प्रतिमानों को सीखता है। इस स्तर के तीन उप स्तर होते हैं, मौखिक अवस्था, शैशवावस्था, किशोरावस्था। प्रथम अवस्था में शिशु दूध पिलाने के समय के बारे में निश्चित अपेक्षा बनाता है और यह संकेत देना सीखता है कि उसे भोजन की कब आवश्यकता है। दूसरी अवस्था जन्म के लगभग एक वर्ष के बाद शुरू होती है। इस अवस्था में बच्चा को अपने कुछ स्वयं के कार्य करने इसका जैसे शौचालय के उपयोग के बाद का प्रशिक्षण, ये सब चीज़ सिखाया जाता है। तीसरी जो अवस्था होती है वह जन्म के चौथे वर्ष से प्रारंभ होती है और बच्चे के तरुण होने तक चलती है। और यह अवस्था है जब बच्चा परिवार का पूरा पूरा सदस्य बनता है, परिवार में लैंगिक आधार पर मान्यता प्राप्त होता है, भूमिकाओं को आत्मसात करता है, बच्चा सामाजिक भूमिकाओं को स्थापित करता है। द्वितीय समाजीकरण बचपन की अंतिम अवस्था से प्रारंभ होता है और यह परिपक्व की जो आयु होती है उस समय तक यह प्रक्रिया चलती है। तो हम कह सकते हैं कि समाजीकरण ही वो जीवन पर्यंत चलती रहती है, वो बिना रुकने की एक प्रक्रिया है। यहाँ पे हमारा क्वेश्चन है कि समाजीकरण के विकास की एक प्रक्रिया है, यह कथन किसका है? तो स्टेसी महोदय ने कहा है कि समाजीकरण विकास की उस प्रक्रिया को संदर्भित करता है जिसके तहत एक व्यक्ति ज्ञान, क्षमता, विश्वास, मूल्य, दृष्टिकोण और स्वभावों को प्राप्त करता है। इससे समाज के साथ उसका तालमेल संभव हो पाता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि समाजिकरण एक प्रक्रिया है, कैसी प्रक्रिया है? तो यहाँ पे आपके चार ऑप्शन दिए गए हैं कि व्यक्ति के व्यक्तित्व को बढ़ाने की, व्यक्ति की संस्कृति को परिवर्तित करने की, व्यक्ति के समाज को परिवर्तित करने की, व्यक्ति के व्यक्तित्व को परिवर्तित करने की। तो समाजिकरण जो प्रक्रिया है यह व्यक्ति के व्यक्तित्व को बनाने की प्रक्रिया है और ये तीन जो ऑप्शन है ये आपका गलत है, ठीक है, इसको आप लोग याद रखिएगा। जन्म के समय बच्चा केवल एक जैविक प्राणी होता है, उसमें कोई भी सामाजिक विशेषता नहीं होती है। समाज के महत्वपूर्ण इकाई परिवार के भीतर वह सामाजिक गुण प्राप्त करता है और इन सभी गुणों का विकास सामाजिक सीख की प्रक्रिया द्वारा होता है। इसलिए हम कह सकते हैं कि समाजिकरण की जो संज्ञा दी जाती है कि इस प्रक्रिया के द्वारा व्यक्ति के व्यक्तित्व का विकास होता है, ठीक है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि समाजिकरण को सामाजिक प्रगति के निर्धारण में आधारभूत प्रक्रिया किसने प्रदर्शित किया है? तो समाजिकरण को सामाजिक प्रगति के निर्धारण में आधारभूत जो प्रक्रिया है ये बर्गेस महोदय ने इसके बारे में बात की है। वे बताते हैं कि समाजिकरण को सामाजिक प्रगति के निर्धारण में आधारभूत प्रक्रिया के रूप में प्रदर्शित किया जा सकता है। हम क्योंकि बोला जा रहा है कि socialization as the fundamental process to determine, ठीक है, इसको डिटरमाइन करता है, ठीक है। और सामाजिक के करण के अंतर्गत हम क्या करते हैं, व्यवहारों को सीखते हैं ताकि हमारा सोशल प्रोग्रेस हो सके। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्राथमिक समाजिकरण शिशु अवस्था में स्थान लेता है आमतौर पर। तो जो प्राथमिक अवस्था होती है समाजिकरण की वो कहाँ पे होती है? तो वो परिवार में होते हैं क्योंकि वहीं पे बच्चा सीखता है। तो प्राथमिक समाजिकरण उसे कहते हैं जिसके द्वारा कोई शिशु जैविक प्राणी से सामाजिक प्राणी बनता है। जो समाजिकरण प्रक्रिया क्रीड़ा मंडली एवं पड़ोसियों के बीच होता है उसे ही प्राथमिक समाजिकरण कहा जाता है। कुछ मनोवैज्ञानिकों ने एवं समाजशास्त्रियों ने इसे ही सामाजिक समाजिकरण कहा है, ठीक है, प्रारंभिक समाजिकरण कहा है। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि, कि भारतीय परिवार में माता-पिता अपने पुत्रियों को ससुराल में उत्तम पत्नी और पुत्री के रूप में बनने के लिए तैयार करते हैं, ये किसका एक उदाहरण है? समाजीकरण का, पुनर्समाजीकरण का, पौर समाजीकरण का, ये प्रत्याशित समाजीकरण का। तो ये जो प्रक्रिया है ये क्या है? प्रत्याशित समाजीकरण प्रक्रिया का उदाहरण है। देखिए ऐसे भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो प्रत्याशित समाजीकरण आखिर होता है क्या है? तो प्रत्याशित समाजीकरण वो प्रक्रिया है जिसके अंतर्गत लोग किसी भूमिकाओं को इसी उम्मीद से निभाते हैं कि भविष्य में उन्हें कुछ वैसा ही करना है। जैसे छोटे-छोटे बच्चे कभी सिपाही, कभी सेना का जवान, कभी के डॉक्टर, तो कभी शिक्षक बनने की नकल करते हैं और घर-घर खेलते हैं। बच्चियाँ घर-घर खेलती हैं, दादी या माँ की नकल उतारती हैं। तो शायद उन्हें ऐसा लगता है कि उन्हें भी एक दिन दादी और माँ की भूमिका निभानी होगी। और इस अवधारणा का जो संदर्भ मतलब संबंध है वो संदर्भ व्यक्ति की सम, संबंध से है। कभी-कभी हम उस व्यक्ति या समूह की नकल करते हैं जो हम नहीं हैं, पर वैसा अवश्य बनना चाहते हैं। स्कूली शिक्षा समाप्त होने के बाद कुछ बच्चे कॉलेज के विद्यार्थियों के आचरण को सोचकर नकल करते हैं कि उसे भी कॉलेज पहुंचने पर वैसे ही व्यवहार करना है। कॉलेज के विद्यार्थियों का संदर्भ समूह एवं जो स्कूल के विद्यार्थियों का पूर्वा पूर्वाभ्यासी जो व्यवहार होता है वो पूर्वाभ्यासी समाजिकरण कहा जाएगा। प्रत्याशित समाजिकरण को पूर्वाभ्यासी समाजिकरण भी कहते हैं। ब्रूम एवं सेल्सिंग का कहना है कि व्यावसायिक योग्यता प्राप्त करना भी एक क्या है, समाजिकरण की एक प्रक्रिया है, भूमिका के लिए निर्वाह करता है, प्रशासित समाजिकरण को बनाता है, ठीक है, और एक नई भूमिका के लिए तैयार करता है। तो प्रशासित समाजिकरण भी समाजिकरण की रचना का एक उदाहरण है। तो I hope आप लोगों को आज की क्लास से हेल्पफुल लगी होगी, आपको एमसीक्यू आपके एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट लगे होंगे। इसी प्रकार से आप लोग मेरे चैनल के साथ बने रहिए। आप सभी का मेरे चैनल के साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत thank you.